Students, welcome to career guidance. Students, counsellings almost over हो चुकी हैं। JoSAA एंड CSAB के काउंसलिंग्स के बाद अगर आपको अभी भी अलॉटमेंट नहीं हुआ है या आपको कोई कॉलेज GFTIs में अलॉटमेंट हुई है और आप ब्रांच को अपग्रेड करना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं तो उसका आपको एक मौका मिला था। GFTIs में आपको एक राउंड कॉलेज लेवल पे हुआ था जिसमें कि आप अगर पार्टिसिपेट करते तो आपको वो ब्रांच चेंज भी हो जाती। और इस वीडियो को बनाने का पर्पस ये है कि आपकी जितनी भी रैंक है, रैंक के अकॉर्डिंग आपको GFTIs colleges allot हो सकते हैं। और स्पॉट काउंसलिंग्स में जिन बच्चों ने भी अप्लाई किया था हमारे गाइडेंस से, उनको अलॉटमेंट हुई है। उनको इस अपनी रैंक पे ही उनको वही कॉलेज अलॉटमेंट हुए हैं जो JoSAA एंड CSAB में अलॉटमेंट नहीं हो पाए थे। तो ये आपका गुरु घासीदास विश्वविद्यालय की आज हम बात करेंगे। ये एक सेंट्रल फंडेड कॉलेज है, JoSAA एंड CSAB में पार्टिसिपेट करता है। लेकिन अगर आपको JoSAA एंड CSAB में अलॉटमेंट नहीं हुई है तो ये अपने लेवल पे भी एक राउंड करवाते हैं स्पॉट काउंसलिंग्स। तो ये मैं नोटिफिकेशन आपको दिखाना चाहती हूँ कि ये आपका जो सेकेंड राउंड हुआ था, result of second round of seat allotment of spot and local counselling in college level. तो इसमें आपके जो इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, ये आपका अलॉटमेंट का रिजल्ट आया हुआ है, जिसमें कि आपका जो फर्स्ट स्टूडेंट है जिसको इन्होंने अलॉटमेंट दिया है CS ब्रांच में, उसकी रैंक है 82,295, that means 89,295 rank का स्टूडेंट कंप्यूटर साइंस इसमें अलॉटमेंट हुआ है JoSAA एंड CSAB में, जो कि अलॉटमेंट पॉसिबल होना नहीं था। लेकिन अगर ये आप स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट करते हैं कॉलेज लेवल पे तो आपको ये अलॉटमेंट हो सकती है। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें तो IT branch आपकी 93,346 रैंक पे इन्होंने अलॉटमेंट दिया है EWS category में बोथ, एंड जनरल कैटेगरी में आपकी ये 1,09,964 पे जनरल कैटेगरी में सिविल ब्रांच अलॉट की गई है आपके सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में, कॉलेज लेवल के सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में कॉलेज लेवल गुरु घासीदास विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ की हम लोग बात कर रहे हैं। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें मैक्सिमम रैंक ये आपकी कहाँ तक अलॉटमेंट इन्होंने दी है। मैक्सिमम रैंक अगर स्टूडेंट्स हम लोग बात करें जो आपकी IT branch का लास्ट किया है 1,58,000 EWS में अलॉट हुआ है and two lakh two lakh seventeen thousand seven hundred eighty eight पे IT branch allotment हुई है। Then next हम लोग बात करें मैकेनिकल ब्रांच, मैकेनिकल ब्रांच आपकी two lakh sixty one thousand OBC category वाले स्टूडेंट को अलॉटमेंट हुई है एंड जनरल कैटेगरी में two lakh forty eight thousand, two lakh forty eight thousand पे इन्होंने मैकेनिकल ब्रांच अलॉटमेंट किया हुआ है जनरल कैटेगरी में। ये बच्चों लिस्ट आपके सामने है।
जो भी स्टूडेंट समझते हैं कि मेरी रैंक ज़्यादा है, मुझे कॉलेज अलॉटमेंट नहीं हो सकता, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल सकता या सेंट्रल फंडेड कॉलेज नहीं मिल सकता, मुझे JoSAA and CSAB में नहीं मिला है, तो होप मत छोड़िए स्टूडेंट्स, होप बिल्कुल नहीं छोड़नी है। कई ऐसे राउंड्स होते हैं कॉलेज लेवल पे जिस पे आपको वो कॉलेज मिल सकता है। निरंतर अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ प्रयास करते रहें और आप वहाँ की इंफॉर्मेशंस लेते रहें तो आप वहाँ पे पहुँच सकते हैं, वहाँ पे एडमिशन्स आप ले सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट्स हमारे गाइडेंस से जुड़े रहे उनको ये अलॉटमेंट होती रही। यहाँ पे कई ऐसे बच्चे हैं जिनको हमने गाइड किया और वो यहाँ पे पहुँच पाए हैं, अपनी रैंक को यूज़ कर पाए हैं JoSAA एंड CSAB के बाद। और अगर हम बात करें लास्ट रैंक पे जो इन्होंने अलॉटमेंट दिया है वो आपका industrial production and chemical branch में अलॉटमेंट हुई है, जो कि EWS category में देखें तो four lakh sixty seven thousand rank तक इन्होंने अलॉटमेंट दी है। और ओपन जनरल कैटेगरी में बात करें इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन तो four lakh forty one thousand one hundred and eighty six rank पे, four lakh forty one thousand rank पे इन्होंने अलॉटमेंट दिया है इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। और अगर बच्चों लास्ट में देखें सबसे लास्ट रैंकर जो स्टूडेंट है, सबसे लास्ट रैंक पे अलॉटमेंट जो हुई है EWS rank पे five lakh twenty three thousand पे अलॉटमेंट हुई है industrial production branch. Chemical branch OBC category में five lakh ninety one thousand तक स्टूडेंट्स अलॉटमेंट हुई है एंड OBC category में chemical six lakh twenty seven. Last student जिसको अलॉटमेंट दी है SC category में six lakh twenty eight thousand में स्टूडेंट्स अलॉटमेंट दी है, six lakh twenty eight thousand पे अलॉटमेंट हुई है आपका लास्ट स्टूडेंट। सो स्टूडेंट्स आपकी ये देख सकते हैं, इस रैंक से आप देख सकते हैं कि कितनी कितनी रैंक के स्टूडेंट्स लास्ट तक लगे रहते हैं एडमिशन्स लेने के लिए गवर्नमेंट कॉलेजेस में। JoSAA एंड CSAB में अगर किसी स्टूडेंट को इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन या किसी स्टूडेंट को केमिकल ब्रांच अलॉटमेंट हुई थी तो अगर आप स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट करते तो आपको वो ब्रांच भी अपग्रेड होने के चांसेस थे। ऐसे कई स्टूडेंट्स हैं जिनको JoSAA में या CSAB में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन अलॉट हुई थी, लेकिन स्पॉट काउंसलिंग्स में उन्होंने अटेम्प्ट किया और उन्होंने अपनी ब्रांच को अपग्रेड किया। तो स्टूडेंट्स ये हमारा आपका इंफॉर्मेशन देने का था कि आप कितने भी रैंक लेके आ रहे हैं, आप काउंसलिंग्स में बैठिए, अटेम्प्ट कीजिए और जितनी भी कॉलेज लेवल पे राउंड्स हो रहे हैं उसको आप अटेम्प्ट कीजिए। साफ-साफ मेंशन किया गया है कि आपको ये जो सीट्स अलॉट हुई हैं अब आपको सिर्फ एडमिशन फ़ी पे करनी है before 22 December. That means students आपकी जो भी रैंक है, आप काउंसलिंग्स में अगर आप कहीं भी चूक कर रहे हैं तो आप हमारे वीडियोस देखिए, हम सारे वीडियोस में आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं। Thank you students.